नमस्कार जेहिंद मैं साहिल आप सभी का श्वागत करता हूँ आपके अपने प्यारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म यूटी क्लासस प्रियागराज के इस ओफिसियल प्लेटफॉर्म पर आशा करता हूँ कि मेरे सभी गुड़ा गुड़ी जितने भी प्यारे साथी होंगे प्यारी बेहन भाई होंगे, सभी बहुत बढ़ियां होंगे, बहुत स्वस्त होंगे और आपकी तयारी में कोई भी बाधा नहीं आ रही होगि ऐसा मैं उमीद करता हूँ प्रिमियर जैसा कि ये class आज आपकी प्रिमियर चल रही है प्रिमियर मतलब आप live chat कर पा रहे होंगे तो जो data में आपको सिखा रहा हूँ उसका आप comment भी कर सकते हैं कि सर जी यहाँ पे मुझे नहीं समझ में आ रहा है लेकिन मैं अपना श्रत प्रतिशत कोशिश यही करता कि आपको class में कोई भी doubt ना आने पाए ऐसा इस तरह से मैं आप लोगों को classes provide करता हूं प्रिमियर मतलब यह lecture recorded ही है लेकिन आपके सामने मैंने प्रिमियर लगा दिया जिससे आप यह classes प्रिमियर रोज साम को साथ बजे अपने समय पर चलेगी आप सभी classes में साम को साथ बज से प्रिमियर अर्थात लाइव हो जाएगी ठीक है आज के इस क्रम में प्यारसाथियों आज की 34 वी class है यानि इसके पहले आपकी कुल 33 class हो चुकी है आज यह आपकी 34 वी class है आये शुरुवात करते हैं इस 34 वी class में हम करेंगे शब्द चिन्यों को करेंगे और शब्द चिन्यों को पहले साथी फिर हम डिप्टेशन भी लेना शुरू करेंगे शब्द चिन्ये उसके बाद आपका डिक्टेशन इस चलिए शब्द चिन्यों के बाद मैं आपको इसका डिक्टेशन भी प्रोवाइड करूंगा आईए प्यारे साथियों सुरू करते हैं आज के अपने शब्दचिन की और ये शब्दचिन आपको मिल जाएगा पेज नंबर 69 ये आपको मिलेगा प्यारे साथियों आप पेज नंबर इस पुस्तिका में पेज नंबर 69 यानि 79 जिसे हम बोलते हैं तो इस पर आप देखेंग तो आपकी पुस्तिका में ये सब्दचिन दिया गया है तो पुस्तिका आपके पास होनी चाहिए ये वही पुस्तिका है और प्यारे साथी मैंने एक नाम दिया है कि इससे बहतर कहीं और नहीं ठीक है आईए सुरुवात करते हैं आज के अपने शेशन की और आज का सेशन है सब्द चिन बढ़ियां बढ़ियां शब्द चिन और इन्हें हम शेकने का भरसक प्रयास करेंगे शब्द चिन सब्द चिन आईए सुनुबात करते हैं यहाँ पर दिया गया है पहला पॉइंट क्योंकि यहाँ पर आपको कुल चार मुख्य बिंदू दिये गए हैं और इन चार मुख्य बिंदू को ध्यान देंगे हम चाह चाहते और चाहिए यानि एक ही सब्द चिन से आपके तीन शब्द बनेंगे चाह चाहते और चाहिए तीनों शब्द आपके एक ही सब्द चिन से बनेंगे उसके बाद है छोटा उसके बाद है आपका छोटा फिर आगे है अच्छा जिस और जिन जिस और आपका यहाँ पे होगा जिन तो प्यारे शातियों यहाँ पे आप सभी को यह सारे डाटा यह आपको दिख रहा होगा जहाँ पर चाह चाहते चाहिए छोटा अच्छा जिस और जिन यह आज आपको नए सब्दिचिन देखने को मिले हैं तो यह नया सब्दिचिन कैसे बनेगा भई पुस्तिका में भी आपके दिया गया है आप देख सकते हैं लेकिन मैं आपको समझाता हूँ बई कि यह अगर बना हुआ है इसकी उत्पत्तिक हुई है तो इसके उत्पत्तिक का सिध्धान्त क्या है मैं आपको सिध्धान्त प् बढनाते इतना आपको नहीं बनाना है चभयेंजन आपका आधा बनना चाहिए यह इतना इसी में यह आपका चोड़ा ОТा सा उत लेकर चोड़ा सा विरिद्च जो है आगे गुमावदार विर्ट आगे बढ़ा हुआ होना चाहिए यानि मैं फिर से इसे बनाऊंगा आपको दिखाऊंगा यह चाह और इसी में यह आपका लग रहा है यह प्यारे साथी दोखो मैंने आपको एक दिन बताया था नहीं यह आपने पढ़ा सा सा जा शा शा जा लेकिन अगर इसी वृत्त को हम दोगना बना दें इतना कर देंगे तो आगे चल कर फिर यह आपका हा पढ़ा जाएगा तो सेम नियम यहां पर यही एपलाई हुआ है कि इसे में जुड़ा हुआ है हा लेकिन थोड़ा असा वृत्त को बनाते हुए आगे की और किये और इसे में वृत्त बनाते हुए थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे लेकिन हमें याद रखना है कि अगर हमें चाह चाहते और चाहिए डिक्टेशन में लिखना है तो उसके लिए इस सब्दचिन का प्रियोग करेंगे लेकिन ख्याल रहे कि आपको इस लाइन के उप ओपर बनाना है तब ही आपढ़ेंगे चाह चाहते और चाहिए ठीक है यदी QU इसी चीज को आप चाह के वेंजन को हाव रित्ते के साथ हाव रित्त बनाते हो आगे बढ़ाएंगे लेकिन ये तो आपका रेका के ऊपर है यदि jusे चीजे को आप रेका कर बनाएंगे प्यार चाह चाहते चाहिए लेकिन आपने इसी चीज़ को इसी वेंजन को इसी वृत्त के साथ मिलाते हुए आपने रेखा पर लिख दिया तो यह च्छोटा पड़ लिया गया दिफ्रेंट देखें बस दिफ्रेंट देखें कैसे डिफ्रेंट आपका क्रियेट होता जा रहा है यही आपका में टार्गेट होना चाहिए उसके बाद है प्यारे मित्रों आपका अच्छा तेम इसी चाके व्रित को हावरित चाके व्रित के साथ बनाते वे अंत में थोड़ अर्थ निकल सकते हैं शब्द चिन या तो रेखा के ओपर अर्थात लाइन के ऊपर सब्द चिन या तो लाइन पर शब्द चिन या लाइन को काड़ते हुए यही आपका शब्द चिन का नियम है शब्द चिन का उडूल है ठीक है तो हमने बनाया इस चीज को रेखा के ओपर तो चाह भी पढ़ेंगे, चाहते भी पढ़ेंगे, चाहिये भी पढ़ेंगे, कभी भी डिक्टेशन में आपको तीनो एक साथ नहीं बोला जाएगा, ये गया परशाद अगरवाल जी ने दिखाया है, कि आप एक ही शब्द से, एक ही वेंजन, इस ऐसा बनाने से, आप तीन ने शब्द पढ़ सकते हैं, आप कुसी को रेखा पर लाइन पर लिख रहे हैं तो चोटा पढ़ा जा रहा है, लाइन काट के लिख रहे हैं तो अच्छा पढ़ा जा रहा है अब दो शब्द और हैं आपके एक है जिस और एक है जिन अब जा और सा आ रहा है तो क्या हम साके वृत्य से सर्जी बना सकते हैं बिल्कुल बना सकते हैं प्यारे मित्रों तो जाके वेंजन को आप साके वृत्य के साथ जोड़ देंगे लेकिन ख्याल रहें रेखा पर बनना चाहिए रेखा पर बनाना है आपको लाइन पर लाइन पर आप बनाएंगे पैरस जैसे पढ़ा जाएगा ठीक है लाइन पर बनाते हैं तो जिस और जिस जिस पढ़ा जाएगा ठीक है लाइन काड़ते ही बनाएंगे तो बस याद रखिएगा रेखा के ऊपर बनाएंगे आप तो जैसा जैसे लाइन पर बनाएंगे तो भई जिस पढ़ा जाएगा ठीक है अ अभी आपको ये ना का आकड़ा पढ़ाया नहीं है लेकिन मैं आपको यहां बताता चल रहा हूँ कि जावेंजन में अगर ये ऐसा जुड़ा हुआ है ये घुमावदा ये जो आकड़ा लग रहा है ये लगा हुआ है तो ये है क्या यही आगे चलकर आप पढ़ेंगे ना आ आपको आगे पढ़ाओंगा तो इसमें अगर ऐसा सरकल बन रहा है क्यों बन रहा है आगे चलकर आप नियम पढ़ेंगे ना आकड़े का परयोग तो इसमें ना ही जुड़ा हुआ है तो जावेंजन को ना आकड़े के साथ बना देंगे तो ये हो गया आपका जिन अमोमन अकसर लोग केवल आपको बता देते हैं बही कि ऐसा बनाओ बस यही पढ़ा जाएगा जिन लेकिन नहीं मेरा शिद्धान्त है कि मैं आपको एक एक चीज सारा क्लियर करता रहता हूं ठीक है चलिए पॉइंट नंबर दो की तरफ चलेंगे हम और आज के इस शैशन का मद्य और मतलब मन मान माना मन भी पढ़ा जाएगा मान भी शब्द पढ़ा जाएगा एक ही आपके शब्द वे की वेंजन से और आपका इसी से माना भी पढ़ा जाएगा आगे दिया गया है माने मानो मानी माने मानो और मानी यह आपके शब्दी दिये गए है point number two में आईए इसे भली बाती हम लोग समझते हैं मालूम, मद्ध और मतलब यानि यहाँ पे मालूम भी है एक ही सब्दी से दो पढ़ा जाएगा मद्ध और मतलब यहाँ पे मन, मान और माना माने, मानो, मानी आईए ध्यान देते हैं इस सीज़ को पहले साथी अगर आप केवल और केवल मा का वेंदन आपने पढ़ा है क्या हाँ जी सर आपने मा के वेंदन हमें पढ़ाया है यानि मा के वेंदन को अगर हम इस रेखा के उपर बनाते हैं याद रखेंगे इस रेखा के उपर यदि मा का वेंदन बन रहा है तो वो पढ़ा क्या जाएगा मालूम क्या पढ़ा जाएगा भई सर जी मालूम पढ़ा जाएगा अभी तक तो हम केवल मा वेंदन को बनाते थे तो केवल उसका उच्छारण माही होता था लेकिन अगर अब इस मा के वेंजन को इस रेखा के ऊपर बनाएंगे तो यह क्या पढ़ा जाएगा मालूम पढ़ा जाएगा कि उसी प्रकार आगे देखिए अगर सेम आप इस इस माके वेंजन को आप इस रेखा पर बनाते हैं तब क्या पढ़ा जाएगा तो प्यारे मित्रों आप याद रखेंगे मध्य भी पढ़ा जाएगा और मतलब भी पढ़ा जाएगा जैसे मैं आपको बोल दो कि तुम्हारा क क्या मतलब है जैसे मैं यहां पर लिखने चल रहा हूं तुम्हारा क्या मतलब इसी में है जोड़ दो भाई ये तो यह मतलब मैंने लिख दिया मैंने लाइन मुझे पता है कि मतलब का सब्दचिन लाइन पर होता है यह कैसे लिख पाएंगे सर प्रैक्टिस होनी होगी आप कि मैं प्रैक्टिस करवाओंगा आपको जो मैं आपको डिक्टेशन दे रहा हूं बस प्रैक्टिस आपकी है क्या जितना भी शब्दिचिन आपको मिल रहा है आप भले ही आगे बढ़ते जाएं लेकिन पूर्व के सब्दिचिनों को आप अपनी रोजमर्रा की आदत बनाएं आदत बनेगी कैसे खुब प्रैक्टिस करें हर दिन पुस्तक उठाएं उसका अनुवाद उस पुस्तक में देख देखकर या वीडियो में देख देखकर आप उसको बनाएं यह ऐसा बनेगा वो ऐसा बनेगा फिर जब मैं डिक्टेशन बोलूंगा ना खुब लिखो आगे चलकर आपके सफलता का कारण बनेगा प्यारे दोस्ति इस पीड आपकी बढ़ेगी इनी चीजों से आपकी गती आएगी ठीक है चलिए यहां पर हो गया केवल मैंने मा के वेंजन को रेखा के ओपर बनाया इस लाइन के ओपर बनाया तो मालूम शब्द मैंने मा के वेंजन को इस रेखा पर बना दिया तो मद्ध और मतलब पढ़ा गया अब बात करते हैं मन मान माना अब देखो सब में मा का वेंजन है और अंत में ना का वेंजन है तो ना के आंकड़े से हम बनाएंगे यानि इस रेखा के ऊपर मा वेंजन को बनाते हुए अंत में यह ऐसा घुमावदार आंकड़ा लगाएंगे और यही घुमावदार आंकड़ा आपका ता कहां तो सरी ना का अंकड़ा है यह जो आंकड़ा थीघन को अगर ना क्ड़े के साथ इस लाइन इस रेखा पर बनाते हैं तो यह कम नभी पढ़ा जाएगा मान भी पढ़ा जाएगा माना भी पढ़ा जाएगा तीनों आपके पल ड़े जाएंगे लेकिन जैसा मैंने यहाँ पर मा के वेंजन को ना अकड़े के साथ रेखा के ओपर बनाया यहाँ पर अगर मा के वेंजन को हम इस रेखा मा के वेंजन को ना अकड़े के साथ हम अगर रेखा पर बनाते हैं अर्थात लाइन पर बनाते हैं तो इससे आपके तीन नए शब्द बनेगे माने मानो मानी माने मानो मानी याद हो गया भी मा के वेंजन को रेखा के उपर मालूम वही मा का वेंजन रेखा पर बनाने से सब्द चेंज हो गया मद्ध मतलब मन मान माना ये मा के वेंजन को ना आकड़े के साथ रेखा के उपर बनाने से माने मानो मानी मा के वेंजन को ना आकड़े से रेखा पर बनाने से यह पढ़ा जाएगा चलिए I hope कि यहां तक आप सभी को एक इदम किलियर हो गया होगा आई यह हम बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट की और पॉइंट नंबर आपका यहां पे है तीसरा दिया गह है आज जाए आज और जाय जाय ऑनी एक ही सब्ध चिन से दो शबद आज और जाय आगे भोजन और जो भोजन भी पढ़ा जाएगा एक ही सब्ध से भोजन भी और जो भी जरूर और जरूरी जरूर और जरूरी आगे दिया गया है जरूरत जरूरत चलिए आईए इस डाटा को हम बढ़ियां से समझेंगे पहले कि यह डाटा क्या कह रहा है प्यारे साथी जैसे आपने आभू तक शारे चीजों को बनाते आए हैं अगर मित्र आपने जाके वेंजन को पढ़ा है ना अगर जाका वेंजन आप इस रेखा के उपर बनाते हैं फिर से ध्यान रखेंगे जाका वेंजन आप इस रेखा के उपर बनाते हैं तो दो नया शब्द बन जाएगा आज भी पढ़ा जाएगा और जाय भी पढ़ा जाने से दो नए शब्द चिन आज और जाए लेकिन इसी जाके वेंजन को हम रेखा पर बनाएंगे तो शब्द आपका चिंज हो जाएगा भोजन भी पढ़ा जाएगा जो भी पढ़ा जाएगा अच्छा अगर मैं भोजन लिखता हूं जैसा हमने पढ़ा आया अभी तक स्पीड इसी को कहते हैं आ तो बहुत से लोगों को मेंट साहते रहते हैं कि सर जी क्या इस मंत में यहाई सा कुछ कमेंट साहते रहरेगे नश्ột ही डस महीने नहीं आप उसके बादब हाइट इतना जबर्दस लिखेंगे पहरे साथ ब्रोसा और pyrr Stra Heer लिए होना चाहिए आपके अंदर presence होना चाहिए। सफलता उसी के कदम चुमती है जिनके सपनों में जान होती है ए het जबनायन होने के साथ साथ आपके अंदर एक धैर्य होना चाहिए लक्ष ऐसी प्राब्त नहीं हो सकते हैं आप अगर 200 तो फिट उची किसी पहाड़ी पर चढ़ने के लिए जा रहे हैं तो आप सोचेंगे पहले चढ़ने के लिए पिर आप धैरे बनाएंगे कि हाँ थोड़ी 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 कदम चलेंगे तो पहुच जाएंगे वहां तक तो बस यह ऐसा समझे धैर अगर आप अपना नही खोएंगे तो आपको सौटेंड बहुत मैं बहतर सिखा रहा हूँ और इससे बहतर आपको कहीं नहीं मिलेगा प्यारे साथी आप चले जाएएगा किसी इंस्टिटूट पर वहां चले जाएंगे आपसे बढ़िया से सैसे साथ आठ जार उपए लिया जाएगा पुरे कोर् आपके साथ कैसा कैसा मैं आपको पठा रहा हूँ ठीक है चलिए आज जो मैंने जाके वेंदन को रेखा के उपर लिखा तो आज और जाए अगर इस जाके वेंदन को रेखा पर लिख जाएगा या तो जरूर पढ़ेंगे हम या तो जरूर पढ़ेंगे जैसे मैं बोल दूँ कि राम आज जरूर जाएगा तभी भी आप जा वेंजन को लाइन पर कारते लुकेंगे मैं बोल दूँ वह बात बहुत जरूरी है तभी भी आप जरूरी के लिए जाके वेंजन को र आंकड़े का प्रेव करोंगा यानि जाके वेंजन में मैंने कुछ ऐसा जोड़ दिया तो यह यही आपका है ताका आंकड़ा जो मैं आपको आगे सिखाऊँगा क्या इस ताके आंकडे में एक मिनट भई एक मिनिट एक मिनिट एक मिनट यह उल्टा में लगा दिया तो कि यह होगा आपका जरूरत तो कि दिदय कोुए अगर मैं इस तो ना का आकड़ा वेंजनर के अंदर की और लगता है यह यूं है ना देख पा रहे हैं आप लेकिन यह ताका अकड़ा हो था यह वेंजन के पहले पहले पक्च में लगता है यह इसका पहला पक्च यह इसका दूसरा पक्च देख रहे हैं आपना तो यही आपका तो मैंने जाके वेंजन में ताके आकड़े को जोड़ दिया ठीक है यह लेकिन पहले साथ ही याद रखिएगा लाइन काड़ते हुए आपको बनाना है लाइन क्योंकि जरूर आ रहा है जरूर यहां पर भी तो है तो जरूर के लिए पहले जाको काटेंगे फिर ताक या आकड़े को हमने जोड़ दिया यह हो गया आपका जरूरत ठीक है पॉइंट नंबर फॉर मैं भी इंसान हूँ भाई कभी कभी हो जाता है मिस्टेक है ना चली आईए बढ़ते हैं आगे है ना चली दिया गया है आगे आपका समाज जीवन और जीविका जीवन और जीविका यह आपके तीन नए शट मिल रहे हैं एक ही वेंजन से बनाने से आईए मैं देख लेता हूं यहाँ पर पहसी आप देख रहे होंगे कि अगर मैं यहाँ पिस इस सब्द में जा भी है और शा भी आम तो है क्या साके विर्द्ध से हम बना सकते हैं क्या बिल्कुल बना सकते हैं साके विर्त को जा वेंजन के साथ मिलाते हुए इस रेखा पर बनाना है आपको फिर से धान रखेंगे साके विर्त को जाके वेंजन के साथ बनाते हुए हमें इस रेखा पर टच करना है यही आपका शब्द चिन होगा समाज समाज ठीक ह जीवन की बात करूं यहां पर यह जीवन के लिए कुछ ऐसा दिया गया होगा जी और इसी में वाका वेंजन है और अंत में नाका अंकर अलगा हुआ अब देखो यह आपका सब्दुचिन बना है तो कैसे बना है इसको जड़ा समझना यहां पर मैंने वाव बंजन तो अलग करे रहा हूं यह आपका वबंजन उसके पहले मैंने यह क्या लगाया वह शुर्ण। यूं देखो बहर साथ ही यह आगे चलकर आपका होगा जाका प्रियोग जांकड़े का प्रियोग यह आपका होगा ना कड़ां ठीक है तो बाकिस मैंने वाके वेंचेर में जाको जोला ना को रहा दोस्में यही तो किया है भी सब्सक्राइब आए आपको ना बस आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा अभी इतना ध्यान रखें आप कि आगे हमें नियम पढ़ना है फिर से मैं इसे बना दे रहा हूं कि यह का वेंदन इसी में नाका आकड़ा जीवन उसके बात प्रादे सातीय जीवी का अब हो मैं जाके वेंदन में लेकिन वा वेंदन को मैं बना दूंगा इस प्रकार से यह आपका हो जाएगा जीवी का लेकिन एक बात का ख्याल रखेंगे वा वेंदन यहां पर जो होगा ना जैसे जा ये वा वेंदन इतना होता है न इतना तो हमें वाके वेंदन को आधा बनाना है इतना सर जी यहां पर वाके वेंदन को आधा क्लिव बनाना है पहरे साथी आधा इसलिए बनाना है कि आगे चल कर एक रहे सिर्ट में चाहिंट पर कि आपध्यासर होगा फे और में यहां यहाँ तक सारा डाटा आपको कुलियर हो गया तो आज के शेशन को फिलाल यही तक रखेंगे कल हम लोग करेंगे अभ्यास नमबर 21 फिर इसके बाद देखिए आपका सरवनाम सरवनाम प्रहाने से पहले में आप सबी लोगों को पूर जितना भी मैंने शब्दचिन्य पढ़ाया है एक बार सब्दचिन्य का डिक्टेशन कारें शक्रहणं के लिए थे डाटस सबकुछ में कबर कर दोंगा ठीकन तो आईए इसका डिक्टेशन लिखते हैं डिक्टेशन जितना लिखेंगे उतना आपकी बढ़ेगी और इदि आप अभी लाप्रवाही कर देंगे तो भाई फिर आप यकीन रखिये आप यह मान के चलिए कि आपकी व्रिद्धी आपकी स्पीड में रुकावट पैदा हुले जाएगी मैं आपको इतना बता दे रहा हूँ कि रेडी कि इस्टार्ट कि चाह कि चाहते चाहिए चोटा अच्छा जिस जिन मालूम मध्य मतलब मन मान माना माने मानो मानी आज जाय भोजन जो जरूर जरूरी जरूरत समाज जीवन जीविका जरूरत आज जिन चाहिए माना जरूरी जरूरत समाज जिस जिस मालूम चोटा जीवन अच्छा जो चाहते मानो मध्य जरूरत मतलब मतलब आज जो भोजन जरूर जरूर ज dawूरी जिन जो चाहिए य॥ote तो पहले साथ ही मैंने पहले आपको यहां से लेकर यहां तक डिक्टेशन डिक्टो शेम दिया मैंने बिल्कूल से दिया फिर मैंने शब्दों का उलट फेर कर दिया ठीक है उलट फेर इसलिए किया हो कि होता है ना कि कभी-कभी देखते हुए चीज़ें रट जाती है तो ठीक है तो लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती ठीक है प्यारे साथी कोशिश करते रहें सफलता निशन थी एक नए एक दिन आपके कदम अवस्ट ही चुमेगी और प्यारे साथी सौटेंड आप दिक्कत ना लें और हां SSC MTS का बैच आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म यूटी क्लास प्रियागराज पर सुरू होने वाला है फर्स्ट ऑफ अप्रेल 2024 यानि एक अप्रेल 2024 से आपकी SSC MTS की क्लास भी सुरू हो जाएंगी जहां पर GKGS मैं पढ़ाने वाला हूं दीपक सर आपको पढ़ाएंगे इं उसकुराते रहें मेरा प्रणाम कहिएगा उन माता पिता जी के चरण अश्पर्स करके मुझे उनसे बोलिएगा कि भई एक हैं शाहिल जी उन्हें आशुरवाद दीजिए पहरे साती माबाप का आशुरवाद एक इंसान को बहुत उचाई तक ले जाता है और भी मेरा प्र